India ही पूरी दुनिया में एक लौती ऐसी कंट्री है जहाँ Cricket को स्पोर्ट्स नहीं बल्कि रिलीजन समझा जाता है। भले इस खेल को India में ब्रिटिशर्स लाए हों, पर यह खेल हमेशा से ही इस जैसा नहीं दिखता था जिस तरह आज हम इसको जानते हैं। तो आखिरकार कैसे हुई थी Cricket की शुरुआत और किस तरह Britain के एक छोटे से गाँव से निकला एक खेल आज हर एक इंडियन की दिलों की जान बन चुका है। तो वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आपको इस जैसी और वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। Cricket के इतिहास के लिए हमें जाना होगा न्यू इंग्लैंड में थर्टीन सेंचुरी के टाइम पर, जहाँ पर किंग एडवर्ड टू के साम्राज्य में Cricket को पहली बार खेले जाने से जोड़ा जाता है और उस टाइम पर इस खेल को क्रियाक के नाम से बुलाया जाता था। पर इस कहानी में कितनी सच्चाई है इसका कोई ठोस सबूत नहीं है। पर पहला लेख जो Cricket के खेल का मिलता है उसके हिसाब से इस खेल को साल 1550 के टाइम पे साउथ ईस्ट इंग्लैंड के और स्यूसेक्स नाम की जगहों के आसपास खेला जाता था, जहां पर झाड़ियों और जंगल के आसपास रहने वाले बच्चे इस गेम को अपने मनोरंजन के लिए खेला करते थे। पर शुरुआती दिनों में Cricket में इस्तेमाल होने वाला बैट आज के बैट की तरह नहीं बल्कि एक हॉकी स्टिक की तरह ज्यादा दिखता था, क्योंकि शुरुआती दिनों में बॉल को अंडर आर्म फेंकते थे, ना कि आज की तरह। एक बड़ी इंटरेस्टिंग जगह आपको Cricket के खेल का इतिहास लिखा दिखता है। जी हाँ, एक कोर्ट केस में जब साल 1597 में गिल्डफोर्ड नाम की जगह में मौजूद एक प्लॉट के डिस्प्यूट केस के ट्रायल में जॉन डेरिक नाम के शख्स ने यह टेस्टिफाई किया कि 50 साल पहले वो इस डिस्प्यूटेड लैंड पर अपने दोस्तों के साथ Cricket खेलते थे। जी हाँ, उस टाइम पे इस खेल को Cricket के नाम से बुलाते थे। साल 1598 में Cricket की बढ़ती पॉपुलैरिटी देखते हुए इसे फोरियो इटालियाना इंग्लिश डिक्शनरी में भी ऐड किया गया। पर भले ही ये खेल अभी भी बच्चों के बीच खेला जाने वाला एक खेल था, पर 1600 की शुरुआती दौर में इसकी पॉपुलैरिटी अडल्ट्स के बीच भी बढ़ने लगी और साल 1611 में इंग्लैंड के स्यूसेक्स में रहने वाले दो आदमियों पर इसलिए मुकदमा किया गया क्योंकि वो दोनों चर्च अटेंड करने की जगह Cricket खेल रहे थे। साल 1624 में Cricket खेलते हुए किसी आदमी की मौत हो गई, जब बॉल को कैच करने की कोशिश में उस आदमी के बैट से चोट लग गई और फौरन ही उसकी जान चली गई। पर इस मौत ने Cricket गेम को काफी हद तक प्रभावित किया। इस इंसिडेंट के बाद अब लोगों ने Cricket को और भी ज्यादा सेफ बनाने के लिए इस खेल के लिए रूल्स और रेगुलेशन बनाना शुरू किया। भले ही उस टाइम पर यह खेल सिर्फ इंग्लैंड और उसके आसपास के एरिया में ही खेला जाता था, पर इसकी पॉपुलैरिटी और बढ़ना तब शुरू हुई जब 1660 के टाइम पर Cricket जैसे खेल में गैम्बलर और सट्टेबाजों की एंट्री हुई। गैम्बलर्स ने इस गेम में सट्टेबाजी से हद से ज्यादा पैसा कमाना शुरू किया और साल 1696 में न्यूज़पेपर में Cricket स्पोर्ट्स में बढ़ती गैम्बलिंग को लेकर आर्टिकल छापना शुरू किया। इन न्यूज़पेपर आर्टिकल्स की वजह से Cricket की पॉपुलैरिटी इंग्लैंड के बाहर भी बढ़ने लगी। पर आप लोगों को यह बता दें कि ये गैम्बलिंग ही Cricket के फ्यूचर के लिए काफी ज्यादा फायदेमंद साबित, क्योंकि गैम्बलिंग में ज्यादा पैसे कमाने की रेस में लगे इन सट्टेबाजों ने Cricket की अपनी खुद की स्ट्रॉन्ग टीम बनाना शुरू किया और इसके बाद Cricket टीम में सिर्फ अच्छे प्लेयर्स का ही सिलेक्शन शुरू हुआ। और इसी के बाद साल 1697 में ससेक्स और इंग्लैंड की दूसरी काउंटी के बीच पहले ऑफिशियल मैचेस होना शुरू हुए और सेवनटीन सेंचुरी के टाइम पर बॉलिंग करने के रूल्स भी काफी हद तक चेंज हो गए। अब अंडर हैंड की जगह ओवर हैंड स्टाइल से बॉलिंग करना शुरू हुआ, जिसके साथ ही Cricket बैट का इवोल्यूशन आज के मॉडर्न बैट्स की तरह होना शुरू हुआ। और साथ ही 1774 में LBW leg before the wicket जैसे रूल्स और रेगुलेशन इस गेम में ऐड किए गए, जिसके बाद 17 और 18 सेंचुरी के बीच इंग्लैंड ने अपने कदम अमेरिका, India और वेस्ट इंडीज जैसी कंट्रीज में ट्रेड करने के बहाने जमाना शुरू किए और साथ ही इन ट्रेडिंग की वजह से सेलर्स और ट्रेडर्स ने इस गेम को इन कंट्रीज में इंट्रोड्यूस किया। और सेवनटीन सेंचुरी के टाइम India में Cricket के Introduction के बाद साल 1721 में फर्स्ट Cricket मैच गुजरात के कैम्बे, जिसे आज हम खंबत के नाम से जानते हैं, यहाँ खेला गया। India में शुरुआती दिनों में यह खेल सिर्फ इंग्लैंड के आर्मी चीफ्स और ईस्ट India कंपनी के ऑफिशियल्स ही अपने मनोरंजन के लिए खेला करते थे, पर क्योंकि पारसी कम्युनिटी के रिलेशंस ब्रिटिशर्स से काफी अच्छे थे, इसलिए उन्हें देखा देखी पारसियों ने भी इस गेम को खेलना शुरू किया। और साथ ही साल 1848 में बॉम्बे की पारसी कम्युनिटी ने India का पहला क्लब ओरिएंटल Cricket क्लब से शुरू किया और इसी के बाद Cricket की पॉपुलैरिटी इंडियंस के बीच भी बढ़ने लगी। और साल 1977 में ब्रिटिशर्स ने पारसी टीम को Cricket मैच खेलने के लिए इंग्लैंड में स्पेशल इनवाइट दिया और एटीन सेंचुरी का एंड आते आते इस खेल को और ज्यादा सेफ बनाने के लिए leg pads, wicket keeping gloves और टेस्टिकुलर गार्ड्स जैसी एक्सेसरीज को भी इंट्रोड्यूस किया गया। और साथ ही 1877 में पहला official international test match England और ऑस्ट्रेलिया के बीच मेलबर्न Cricket ग्राउंड में खेला गया, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने 45 रन से इस खेल को जीत लिया। और साथ ही 1900 के टाइम पर India में बढ़ते Cricket के चलन की वजह से दो महान खिलाड़ी महाराजा रंजीत सिंह जी और के एस ड्यूलिप सिंह जी ने इंग्लैंड नेशनल Cricket टीम के लिए Cricket खेलना शुरू किया और अपने अद्भुत प्रदर्शन और स्किल्स की वजह से ब्रिटिशर्स ने भी इन दोनों को अप्रिशिएट किया। और आज India के दो मशहूर टूर्नामेंट रणजी कप और दुलीप कप भी इन्हीं दोनों के नाम पर रखे गए हैं। टाइम बीतता गया और पारसी कम्युनिटी के बाद साल 1907 में हिंदू कम्युनिटी ने भी अपना Cricket क्लब बनाया और साल 1912 में मुस्लिम कम्युनिटी की भी एंट्री Cricket खेल में हुई, जिसके बाद India में क्वाड्रा म्यूगलर टूर्नामेंट की शुरुआत हुई, जहां पर यूरोपियंस, पारसीज, हिंदूज और मुस्लिम्स क्लब्स ने एक दूसरे के अगेंस्ट खेलना शुरू किया। पर फिर भी उस टाइम पर India में Cricket को ब्रिटिशर्स ही कंट्रोल करते थे, इसलिए ब्रिटिशर्स की मोनोपोली इस खेल में खत्म करने के लिए साल 1928 में दिल्ली के रोशनारा क्लब के कुछ प्लेयर्स ने BCCI board of control of cricket की शुरुआत करी। साल 1930s के टाइम पर Cricket खेल में पहली बार हेलमेट का इस्तेमाल होना शुरू हुआ। साल बीतते गए और आखिरकार साल 1971 में जाकर पहली बार ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच पहला ODI one day international game खेला गया, जिसमें सिर्फ 50 ओवर्स की लिमिट रखी गई। इससे पहले Cricket टेस्ट मैच के नियम के हिसाब से खेला जाता था। ओडीआई के Introduction के बाद Cricket का क्रेज लोगों के बीच और बढ़ने लगा और साल 1975 में जाकर Cricket का पहला वर्ल्ड कप टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज किया गया और वेस्ट इंडीज ने इस टूर्नामेंट को ऑस्ट्रेलिया को हराने के बाद पहला वर्ल्ड कप जीतने का इतिहास अपने नाम किया। और साथ ही India में भी एक से बढ़कर एक दिग्गज क्रिकेटर्स की एंट्री इंडियन Cricket टीम में होना शुरू हुई। और साल आया 1983 का, जब लॉर्ड्स Cricket ग्राउंड में ऐसा इतिहास लिखा गया जिसे आज भी इंडियन फैंस एक गर्व की तरह देखते हैं, जब इंडियन टीम ने अपना पहला वर्ल्ड कप जीतकर भारत का परचम पूरी दुनिया में लहरा दिया। जिसके बाद साल 2003 में जाकर 20 ओवर वाले टी ट्वेंटी गेम की शुरुआत हुई और Cricket की लोकप्रियता और भी तेजी से बढ़ती गई और टी ट्वेंटी के फॉर्मेट को देखते हुए अपनी अपनी कंट्रीज में लोकल Cricket टूर्नामेंट ऑर्गेनाइज होना शुरू हुए, जैसे कि India में 2008 में IPL और 2011 में ऑस्ट्रेलिया में बिग बैश जैसे टूर्नामेंट। IPL के स्टार्ट होते ही Cricket का क्रेज मानो India में 10 गुना तक बढ़ गया। अपने होम ग्राउंड में लोकल टीम में इंटरनेशनल चेहरों के साथ ये अद्भुत टूर्नामेंट काफी ज्यादा सक्सेसफुल हुए और साल 2011 में भारत ने फिर से अपना दूसरा वर्ल्ड कप जीतकर फिर से एक बार इतिहास रच दिया। और यही नहीं बल्कि इस टूर्नामेंट के फिनाले मैच को 55.8 करोड़ या फिर 558 मिलियन की व्यूअरशिप मिली, जो कि अब तक किसी Cricket मैच को मिलने वाली सबसे ज्यादा व्यूअरशिप थी। शायद यही वजह है India में गली Cricket से इंटरनेशनल स्टेडियम तक Cricket हर इंडियन के दिल में बसता है। तो आपका फेवरेट प्लेयर कौन सा है और Cricket से जुड़ी अपनी बचपन की याद कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।